हेलो फ्रेंड्स आप से लिगा केम सिंग्स ब्लॉग वल्ड में स्वागत है आज में बनाऊंगी वेज सेंड्विच जिसके लिए मैंने फोल पीसेज के स्लाइस ब्रेट के स्लाइस को लिया है ये खाने में बच्चे वे बड़े को बहुत ही पसंद आता है क्योंकि ये मिक्स सब्जियों का बना रहता है और बहुत ही हल्दी भी होता है तो चलिए बनाते हैं वेज ग्रिल सेंड्विच जिसके लिए मैंने चार पीसेज के स्लाइस ब्रेट के लिए हैं इसके किनारे वाले भाव को मैं एक एक करके कट करके सभी को निकाल ली हूँ अब मैं ब्राउन वाले भाव को अलग कर लोंगी और इधर मैं लोंगी एक बाउल जिस पर मैंने लिया है कैप्सिकम हाफ कैप्सिकम को मैंने चुटे-चुटे बारिक टुक्डो में कट करके लिया है इसके साथ मैं एड करूंगी टमाटर को भी मैंने बारिक टुक्डो मे कटकर के लिया है और गाजर गाजर को मैंने कद्दू कज करके लिया है और मैंने डाला इसमें कुकुमबर यानि खीरा खीरा को भी मैंने चुटी-चुटी पीसेज में कटकल या चाओ दे इसमें ओनियन भी ऐड़ कर सकते हो लेकिन मैं नहीं डाली हूँ और इसमें मैं एड़ करूँगी मोयनीज 2-3 टेवल स्पून के करीब मोयनीज डाला है ब्लैक पेपर ब्लैक पेपर यानि काली मिर्च अब सभी को इसमें मिक्स कर लेंगे इधर मैं डालूँगी नमक आप अपने स्वात के अनुसाल कम्यादि नमक कर सकते हो जैसा आप टेस्ट के अकॉर्डिंग आप अपने तो देखें हमारा स्टफिंग हो गया है रेडी यानि मिक्स्चर हो गया रेडी इधर मैंने लिया है दो स्लाइस के ब्रेट को और इसमें मैं लगाई हूँ बटर अब मैं ब्रेट के एक स्लाइस पे वो मिक्शर को अच्छे से फैला दूँगी डाल कर यानि इस्प्रेट कर दूँगी देखे मैंने इस पे अच्छे तरीके से इस्प्रेट कर लिया है दूसरे ब्रेट के भाग से इसे cover कर लूँगी यानि ढख लूँगी और इसे दो pieces में बिच से cut कर दूँगी देखे आप चाहो तो इसे ऐसे भी खा सकतो यह खाने में yummy और टेस्टे लगता है लेकिन मैं इसे grill sandwich बनाओंगी जो की बहुती crispy oh yummy बनके तयार होता है जो बच्छों को बहुती पसंद आता है देखे इधर मैंने लिया है sandwich maker इसमे मैं डाली हूँ butter अब इसमे मैंने जो sandwich को बना कर लिया है उसको मैं डाल दूँगी और इसे मैं 2-4 मिनट के लिए ऐसे cover करके रखूंगी जब हमारा sandwich ready हो जाएगा तो यह light अपने आप बंद हो जाता है देखे फाइनली हमारा sandwich grilled sandwich बनके हो गया है ready बेजगुरी sandwich यह खाने में बहुत ही tasty और yummy लगता है और यह बचों को बहुत ही पसंद होता है और बहुत ही healthy भी होता है और बहुत जटपड बनके तयार भी होता है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो like कीजे, subscribe कीजे and follow कीजे और हमें comment में बताइए का हमारा recipe